अस्सलाम जी, क्या हाल चाल है आप लोगों की? उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह से। अब यहाँ पे मैंने मुझे पालक काट कर दी थी तो यहाँ पे मैं पालक बनाने लगी थी। सिंपल पालक थी, एक के जी शायद अम्मी ने ली थी और उसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी डाली है और थोड़ा सा पानी डालकर मैं इसे कवर करके थोड़ा पका लूँ जितना कि पालक जो है वो गल जाए और जैसे वो गल जाएगी उसको ना मैं ब्लेंड कर लूँगी। अच्छा मेरे जो मेका वाली साइड है ना वहाँ पे ब्लेंड किया हुआ पालक खाया जाता है इस तरह से बॉईल करके और फिर हम ब्लेंड करके इस तरीके से बनाते हैं। लेकिन मेरी जो ससुराल वाली साइड है ना उसमें वो दूसरा जो सारी चीज़ें साथ डाल के रख देते हैं वो वाला खाया जाता है। लेकिन मेरे इस वाले घर में ना कोई भी नहीं खाएगा उस तरीके से पालक, सारों को वो उबली हुई और ब्लेंडेड खाने की आदत है तो उसी तरीके से बनता है। अच्छा पालक को ब्लेंड करते हुए हम पानी ज़्यादा नहीं डालते, हम इसे थोड़ा मोटा मोटा ही ब्लेंड करते हैं, बिल्कुल पतला पेस्ट नहीं बना लेते। आप लोग बताइएगा आप लोगों के घर में किस तरीके से पालक बनता है। पालक बनाने के तो बहुत से तरीके हैं, हर किसी का डिफरेंट होता है। आप लोग अपना ज़रूर बताइएगा आप लोग किस तरीके से बनाते हैं। मैं यहाँ पे पालक बना रही थी तो साथ साथ रेसिपी तो आपने देख ली होगी, सिंपल सी रेसिपी है, हर किसी को आती होगी। सिंपल ज़ीरा लिया था, उसे मैंने कड़कड़ाया, उसमें एक छोटी प्याज डाली थी। प्याज इसलिए क्योंकि ये जो पेस्ट वाली पालक बनती है ना इसमें थोड़ी प्याज जाती है, उससे ना मसाला थोड़ा थिक बन जाता है। वो डाली, उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाला, जैसी प्याज ब्राउन हो गई थी। फिर मेरे पास दो बड़े साइज़ के टमाटर थे, वो ऐड कर दिए, नमक मिर्च हल्दी धनिया पाउडर जो बेसिक मसाला होता है वो डाल के अच्छे से भून लिया। यहाँ पे मैं आलू डाल दूँगी और मसाले को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। अच्छा बेसिकली तो हम इसमें ना पहले साबुत लाल मिर्ची और लहसुन के जो जवे होते हैं ना वो डालते हैं, उसे कड़कड़ा के ना ऑयल में और उसे कूटते हैं और वो हम स्पाइस के लिए यूज़ करते हैं। लेकिन आज वो नहीं था। मैंने अम्मा को कहा कि अम्मा जी तुम्हारे पास ना साबुत लाल मिर्चें नहीं, ऐसे नहीं बनेगा। अम्मी कह रही तू परे हट साइड पे, मैं खुद बना लेती हूँ, लकीर की फ़कीर एक ही चीज़ तुझे चाहिए। <laughs> फिर मैंने कहा नहीं मैं अम्मी बना देती हूँ, आप बेफिक्र रहो। <laughs> इसलिए मुझे रेड चिली डालनी पड़ी, वरना ना हम पहले साबुत लाल मिर्चें पंद्रह दस लेकर और लहसुन के जवे कड़कड़ा लेते हैं ऑयल में और कूट कर वो हम डालते उससे ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। यहाँ पे मैंने एक कप जितना दूध इसमें डाल दिया था और इसे कवर करके रख दिया था। दूध से ना बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत मज़े का आता है। लास्ट में अगर आप लोग क्रीम डालना चाहे वो भी डाल सकते हैं, मलाई या क्रीम। और बस अब मैं इसके अच्छे से भुनाई कर लूँगी। भुनाई करते वक्त मैंने इसमें कसूरी मेथी डाली थी, हरी मिर्चें डाली थी और इसकी मैं इतनी अच्छी भुनाई करूँगी कि ये जो पालक का पानी है ना ये ड्राई हो जाए और इतनी अच्छी आपने भुनाई करनी है कि पालक नीचे लगने लग जाए।
स्मॉल व्लॉग्स के चैनल का मैं आपको बता रही हूँ, मैंने तो इनका चैनल ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है क्योंकि मैं जो है इनके व्लॉग देखती हूँ। इनके व्लॉग बहुत मज़े के होते हैं, आप लोग ज़रूर जाइएगा, इनके व्लॉग को वॉच करिएगा, आपको बहुत अच्छे लगेंगे।
अच्छा इनके चैनल को मेरा बताने का मकसद ये है कि इनका जो मोनेटाइजेशन का क्राइटेरिया सब्सक्राइबर वाला वो तो कंप्लीट हो गया है, लेकिन इनका वॉच टाइम रहता है, तो जिसकी वजह से जो है आप लोग जाके प्लीज़ इनकी वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि आप सबको पता है।
यूट्यूब का एक साल में मोनिटाइजेशन क्राइटेरिया कंप्लीट करना होता है, वरना फिर आपको दोबारा से प्रोसेस स्टार्ट करना पड़ता है। तो इंसान की मेहनत वेस्ट हो जाती है। तो प्लीज़ मेरे कहने पे एक दफ़ा जाके ज़रूर ज़रूर इनके चैनल को आप एक दफ़ा देख लीजिएगा, ताकि इनका जो वॉच टाइम है वो कंप्लीट हो जाए। उनके व्लॉग्स भी बहुत मज़े के आपको इनके चैनल पर इनकी डेली लाइफस्टाइल के व्लॉगिंग, इनके अपने हस्बैंड के साथ, क्योंकि ये मैरिड है, रिसेंटली शादी हुई है, इनकी रूटीन, सब कुछ, शॉपिंग, सब कुछ जो इंसान की ज़िंदगी में हो रहा होता है उसके व्लॉग्स आपको इनके चैनल पे मिल जाएंगे। तो इनके चैनल का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाकर ज़रूर इनके चैनल को वॉच करिएगा। बेसिकली मेरा बताने का मकसद ये होता है कि चले किसी की हेल्प हो जाए, तो आप लोग जाइएगा, ज़रूर वॉच करिएगा। और ये फिर नेक्स्ट डे के दोपहर का टाइम है, सुबह तो नहीं कहना चाहिए, सुबह तो बस मेरी हुई है, लेकिन आप लोगों के लिए तो दोपहर हो रही होगी। डेढ़ बजे तो मैं अभी सोकर उठी थी। मैं इसी तरीके से लेट सोकर उठती हूँ, मैं अपनी पुरानी रूटीन में वापस आ जाती हूँ अपने मेके में। एक्चुअली मुझे पता होता मैंने उठ के कोई खाना ना भी नहीं पकाना, ना कोई और जिम्मेदारी होती है, इसलिए मैं बेफिक्र आराम से सोती रहती हूँ। और सर्दियों में तो वैसे भी नींद आती है, खैर सर्दी तो क्या कहनी, सर्दी तो पता नहीं बीच में कहाँ रह गई है, आते आते आई नहीं रही है। आज का मौसम ऐसा चल रहा है कि पंखा तेज़ कर लो तो चढ़ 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 होने लग जाती है, हल्का कर लो तो मच्छर काटना स्टार्ट कर देते हैं, ज़्यादा तेज़ कर लो तो खेस ओढ़ने को दिल करता है, और कभी दिल करता है कि खेस उतार के फेंक दो। समझ नहीं आती आजकल मौसम कैसा चल रहा है। अच्छा, लास्ट व्लॉग में मुझे किसी ने कहा था आप ही आप अपना ये वाला सूट दिखा दें, मैं टू पीस लेकर ना ऐसा स्टिच करवा लूँगी। वैसे आइडिया तो सही है, बोनांजा से पैंतीस सौ से तो लेने से बेटर है कि आप लोग खुद स्टिच करा लें। अच्छा, ब्लैक लाइनिंग वाला शर्ट का कपड़ा और इस पर इस तरीके से इसकी नेक लाइन है और ये इसके स्लीव्स हैं, इस तरीके से इन्होंने लेस वगैरह लगा रखी है। अच्छा, मैंने ना आज तक मैं मोस्टली कपड़े ना टेलर से ही सिलवाती हूँ, लेकिन फिर भी जो ब्रांड की एक स्टिचिंग होती है ना, वो स्टिचिंग मुझे लगता है टेलर भी नहीं कर पाता। अगर आप टेलर से सिलवा के कपड़े पहन लेना और खुले हो तो ऐसा लगता है ऐसे दुम्बे को <laughs> कपड़े पहना दिए, लेकिन अगर आप ब्रांड का खुला सूट भी पहन लेना वो फिर भी अच्छा लगता है। इनकी स्टिचिंग का ना कोई मुकाबला नहीं है, बस ये इसी चीज़ के पैसे लेते हैं और आवाम को यहीं लूट लेते हैं। अच्छा, वैसे तो शर्ट सिंपल ही है, इन्होंने ना आगे से जो है वो स्क्वायर कर रखी है शर्ट को, और स्क्वायर कह रही हूँ सॉरी, गोल घेरे वाली शर्ट है, और पीछे से जो नॉर्मल शर्ट होती है ना स्क्वायर लेंथ की, वैसी ही इसकी शर्ट है और ये लेस वगैरह लगा रखी है। और ये इसका ट्राउज़र है और इस तरीके से इन्होंने बटन शटन लगा रखे हैं। तो ये डिज़ाइन था, जिन लोगों को कपड़े सीने आते हैं वो लोग तो सी लेंगे आराम से, वरना किसी को दिखा के बनवा लीजिएगा, लेकिन ये पहना हुआ अच्छा लगता है। मैं मोस्टली ना गोल घेरे वाली जो कमीज़ होती है ना वो नहीं पहनती, क्योंकि किसी किसी का जो लोअर पोर्शन होता है ना वो हैवी होता है। अगर बहुत कोई इंसान बहुत स्मार्ट हो ना तो उससे गोल घेरे की कमीज़ अच्छी लगती है, लेकिन इस तरीके से ना अगर फ्रंट से सिर्फ गोल घेरा और आगे से नॉर्मल शर्ट हो तो वो बुरी भी नहीं लगती है और आप इजीली पहन भी लेते हो और आपकी लुक भी अच्छी आती है। और ये शाम का टाइम था, यहाँ पे मैं अपने लिए पकौड़े बना रही थी। मेरा ना बड़ा दिल कर रहा था पकौड़े खाने को कुछ दिनों से, पता नहीं मौसम जैसे चेंज होता है ना आपका ना तरह तरह की चीज़ें खाने को दिल करने लग जाता है। और आजकल तो इतनी कोई भूख लगती है, आप कुछ खा भी लो ना, फिर दो घंटे बाद आपको भूख लग जाती है, जबकि दिन भी छोटे हैं, लेकिन पता नहीं पेट शायद ड्रम बन गया दिन छोटे होने के साथ साथ इतनी जल्दी जल्दी भूख लगने लग जाती है। और फिर यहाँ पे जो है ना वो हमारी फ्रेंड I थी, मेरी वो ना मिलने के लिए आई थी और साथ अपने ये परफ्यूम लाई थी। अच्छा ये बेसिकली परफ्यूम तो नहीं है, ये इत्तर है, लेकिन इसकी खुशबू बड़ी कमाल थी। अब आप लोग तो स्मेल नहीं कर सकते क्योंकि अभी साइंस ने तरक्की नहीं की कि आपको इधर से अंदाज़ा हो जाए, लेकिन आप मेरे अल्फाज पे यकीन रखें, बड़ी अच्छी खुशबू थी। और फिर ये जो है ना ब्राउनीज़ लेकर आई थी मेरी दोस्त, और फिर हम लोगों ने बैठकर ब्राउनीज़ खाई थी क्योंकि मेरा वैसे भी दिल कर रहा था। और फिर मैंने जो है वो पिज़्ज़ा मंगवा लिया था और इस तरीके से हम लोगों ने मिल बैठ कर जो है वो पार्टी कर ली थी। अच्छा मैं कुछ आप लोगों से बात करना चाहूँगी जो कुछ नेगेटिव लोग मुझे देख रहे हैं ना, मेरे पास माशाल्लाह से 90 परसेंट जो ऑडियंस है वो बहुत पॉजिटिव है और वो बहुत प्यार करती है। मैं उनकी बात नहीं कर रही, लेकिन फिर भी इनमें से कुछ दो तीन नेगेटिव कमेंट करने वाले लाजमी होते हैं और वो इतना इफ़ेक्ट नहीं करते। लेकिन कभी कभार ये जब आप लोग मेरे हस्बैंड को लेकर कमेंट कर देते हैं ना कि आपके हस्बैंड ऐसे हैं, आपको लेकर नहीं जाते, क्या फ़ायदा। यार जब आपको पता नहीं होता, आप लोग बोलने का हक नहीं रखते होते। जब आप लोग पूरी एक स्टोरी नहीं जानते तो आप लोग कैसे किसी के मुतल्लिक अपनी राय कायम कर सकते हैं। दूसरा, जिनको मेरे लहजे से इशू होता है, मेरे एसेंट से, तो आप मत सुना करें। मैंने तो आपको नहीं कहा, या मैं ज़बरदस्ती आपके हाथ में आपको मोबाइल तो नहीं पकड़ा देती ना, अगर आपको मेरी आवाज़ अच्छी नहीं लग रही तो आप मत सुने। लेकिन मुझे हैरत होती है, आप लोग खुद फ़ीमेल होकर दूसरी फ़ीमेल के मुतल्लिक कितनी जल्दी राय कायम कर लेती हैं और फ़ौरन से आप ऐसे कमेंट पास कर देती हैं, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। लेकिन कभी कभार ना हर किसी को वो इफ़ेक्ट कर जाती है। ज़्यादातर तो मैं अपने पेज पर ना नेगेटिव कमेंट नहीं रखती, अगर मुझे दिखता है तो मैं मोस्टली जो मुझे ज़्यादा नेगेटिव लगता है ना, मुझे लगता है इससे कोई बहस कर सकता है, मैं उसे वहाँ पे डिलीट कर देती हूँ। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है नज़र से नहीं होता और कभी मैं नहीं कर पाती, लेकिन आप इस तरीके से दूसरों के मुतल्लिक ना अपनी ओपिनियन फ़ौरन से कायम ना कर लिया करें जब तक आपको पूरी स्टोरी पता नहीं होती। खैर छड्डे सब तो चलता रहता है, गोलगप्पे खाने हैं तो खुद मंगवा कर खा लीजिए।
मेरी आंखों की शाइन देखकर आप कह रहे होंगे पता नहीं है कैसे इसकी आंखों के इर्द इतनी शाइन आ गई। बेसिकली ये शाइन नहीं है, एक्चुअली मैं आजकल एक डार्क सर्कल वाला ना सीरम लगा रही हूँ डेली, डार्क सर्कल कम करने के लिए। आपको फ़र्क भी दिख रहा होगा। तो अभी मैंने night time skin care routine की थी तो ये सारी चमक चमकना <laughs> उसी की है। तो खैर बस यहीं पे मैं आज के व्लॉग को एंड करती हूँ। छोटा सा व्लॉग था यार, एक्चुअली ना मैं अम्मी के घर आई होती हूँ ना तो इतनी कोई ज़्यादा रूटीन नहीं होती मेरी, कुछ करती भी नहीं हूँ। ये भी दो दिन का व्लॉग था। अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि मेरे दो दिन के व्लॉग में क्या था। बस यही होता है, सारा दिन सोना, आराम करना, अम्मी से बातें वगैरह करना, कुछ दिन में मैंने चले जाना है। तो और एक सरप्राइज़ भी आ रहा है आपके लिए जो मैं आपको इंशाल्लाह बहुत जल्दी बताऊंगी। तब तक आप गेस करते रहें कि क्या सरप्राइज़ है, लेकिन कुछ ऐसा ही सरप्राइज़ है जिसका आप लोग मुझसे अक्सर पूछते रहते थे और वही सरप्राइज़ होगा। खैर तो उम्मीद है आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। आपसे नेक्स्ट वीडियो मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।